नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि cyp L syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cyp L syrup को कैसे लेना चाहिए और cyp L syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि cyp L syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। cyp L syrup का उपयोग भूख बढ़ाने के लिए और एलर्जी व नजला के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए cyp L syrup का उपयोग किया जाता है। जिन व्यक्तियों को भूख कम लगती है उन व्यक्तियों में भूख को बढ़ाने के लिए डॉक्टर cyp L syrup को लेने की सलाह दे सकते हैं। cyp L syrup भूख को बढ़ाकर वजन को भी बढ़ाने में सहायक होती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो cyp L syrup की वजह से नींद अधिक आ सकती है। नींद अधिक आना cyp L syrup का एक सामान्य साइड इफेक्ट्स है और ज्यादातर व्यक्तियों में इस साइड इफेक्ट्स को नोटिस किया गया है। इसके अलावा cyp L syrup की वजह से शरीर में थकान व सुस्ती हो सकती है। cyp L syrup की वजह से वजन बढ़ सकता है क्योंकि cyp L syrup भूख को बढ़ाती है, जिसकी वजह से वजन बढ़ सकता है। लेकिन कुछ व्यक्तियों में cyp L syrup की वजह से भूख कम भी हो सकती है। इसके अलावा cyp L syrup की वजह से मुंह, गले और नाक में सूखापन, चिड़चिड़ापन, नींद न आना, दस्त होना, कब्ज होना, सिरदर्द, चक्कर आना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि side effects cyp L syrup की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि cyp L syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। cyp L syrup को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। अगर आप भूख को बढ़ाने के लिए cyp L syrup को ले रहे हैं तो cyp L syrup को खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना ज़्यादा अच्छा होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सिप एल 10 मिलीलीटर सिरप को दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन cyp L syrup की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि cyp L syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। cyp L syrup के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और cyp L syrup को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि cyp L syrup को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों में कुछ समय के लिए मानसिक सतर्कता कम हो सकती है और नींद अधिक आ सकती है।
जो व्यक्ति दिन के समय ऑफिस में जाते हैं, ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर cyp L syrup को केवल शाम के समय लेने की सलाह दे सकता है, क्योंकि कुछ व्यक्तियों को cyp L syrup को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है, जिसकी वजह से उनका ऑफिस का काम प्रभावित हो सकता है। वैसे cyp L syrup प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर ही डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को cyp L syrup को लेने की सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए cyp L syrup का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cyp L syrup को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cyp L syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।